सौरभ द्विवेदी का अभिवादन स्वीकार करें। विधानसभा चुनाव नज़दीक आ गए हैं, एकदम नज़दीक आते जा रहे हैं, चूँकि जैसे जैसे ठंड का प्रकोप बढ़ रहा है वैसे वैसे सियासी गर्मी बढ़ती चली जा रही है। सियासी गर्मी इस तरह बढ़ी है कि अब जो ठंडी का जो जितना भी पारा चाहे जितना नीचे चला जाए, लेकिन सियासी गर्मी का पारा उतना ही ऊपर होता चला जाएगा। और इसीलिए शायद अब की बार की ठंड में लोगों को बहुत ज़्यादा ठंडक महसूस नहीं हो रही, चूँकि सियासी गर्मी उनको बहुत गर्मी दिए रहती है। गर्मी इसलिए भी बढ़ चुकी है कि बहुजन समाज पार्टी ने अपने दो प्रत्याशियों की घोषणा कर दी है। चित्रकूट विधानसभा से करवी विधानसभा 236 से पुष्पेंद्र सिंह हैं, तो दो सौ सैंतीस मऊ मानिकपुर की विधानसभा से बलवीर पाल को अपना प्रत्याशी बनाया है। लेकिन अब देखने योग्य है कि यहाँ पर जो चित्रकूट की दोनों विधानसभाएँ हैं वो उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव पर कितना असर डालती हैं, क्योंकि एक बड़ी बात यह है कि चित्रकूट विधानसभा से खुद राज्य मंत्री हैं, जो करवी विधानसभा 236 कही जाती है, राज्य मंत्री हैं, और जो मऊ मानिकपुर की विधानसभा है वहाँ एक युवा विधायक आनंद शुक्ला हैं। और देखा जाए तो इस बीच जनता ने वो संकट का दौर झेला है जब कोरोना का संकट आया था, संक्रमण का दौर आया था। ये एक ऐसा संकट था जो अब तक के किसी भी विधानसभा चुनाव में इस सदी में नहीं पड़ा था। सोचने वाली बड़ी बड़ी बात है कि इससे पहले कभी कोरोना जैसा संकट नहीं आया था। तो आपको क्या लगता है, सुधीर जी हैं मेरे साथ, मैं आपका सबसे पहले परिचय करा दूं कि आप अमर उजाला के पत्रकार भी हैं और सामाजिक जानकारी और राजनीतिक सच्चाई से काफ़ी रूबरू होते रहते हैं, इनकी सबसे चर्चा होती रहती है। तो हम थोड़ा यहाँ पर कोरोना काल से ही बात करेंगे कि जब जनता संकट में थी तब क्या ये बसपा के जो दो प्रत्याशी घोषित हुए हैं, क्या ये लोग उस वक्त जनता के बीच में थे, ऐसा कुछ आपको नज़र आया?
ऐसा तो देखिए सौरभ जी, इतना बड़ा कोरोना महामारी में, इस कोरोना कालखंड में इनको शायद ही किसी ने देखा हो, क्योंकि जनता सब देखती है। और जहाँ तक मेरा मानना है कि अभी तो देखिए बसपा ने अपने प्रत्याशी घोषित किए हैं, अभी और भी पार्टियाँ हैं वो भी अपना घोषित करेंगी और जनता इस पे ज़रूर देखेगी कि कोरोना महामारी में कौन उनके नज़दीक था, कौन उनके लिए काम किया, कौन नहीं किया। अब इतनी बड़ी त्रासदी में और जब जनता इतनी बड़ी समस्या में थी तब ये लोग कहाँ थे? ये मेन मुद्दा होगा।
बिल्कुल, एक जो एक बड़ी बात है कि पुष्पेंद्र सिंह पहले चुनाव लड़ चुके थे कांग्रेस से और उनको जनता का प्यार भी काफ़ी मिला था। कांग्रेस जैसे दल से उन्हें अठारह हज़ार वोट मिले थे और इसके बाद जब जनता के बीच उनको कोरोना काल में होना चाहिए तब वो चित्रकूट छोड़ करके आखिरकार कहाँ थे?
यही तो सबसे बड़ा विषय है। ये तो उनको वही जब जनता उनसे पूछेगी तब वो उनको बताना पड़ेगा कि हम कोरोना कालखंड में कहाँ थे।
क्योंकि जनता एक ऐसे समय पे थी जब जीने और मरने की बात लगी हुई थी कि किसकी मौत कब हो जाएगी और कौन जिंदा रहेगा, आखिरकार किसके पेट की भूख बचेगी या नहीं बचेगी, आखिरकार कैसे वो तृप्त होगा जब भूख के संकट में थी और जब रोजी रोजगार को लेकर के संकट में थी, तब ऐसे जो दो जनप्रतिनिधि आए हैं इनकी जनता के बीच में भूमिका नहीं थी और उनमें से एक विधानसभा का चुनाव लड़ चुके हैं।
देखिए, ये चुनाव भी लड़ चुके हैं और जनता से इनका क्या जुड़ाव रहा वो जनता ज़रूर देखेगी, क्योंकि यहाँ की जो मूलभूत सुविधाएँ हैं और कोरोना टाइम में जब ये था कि पता नहीं क्या हो जाएगा, उस समय ये सब जो है इनका कहीं पता नहीं था। जनता इनको ढूँढने से भी इनका कहीं कोई सुराग भी नहीं लग रहा था। सौरभ जी,
अब देखिए, मैं बात करूंगा चित्रकूट विधानसभा जो करीबी विधानसभा है 236, खुद राज्य मंत्री हैं, राज्य के मन उत्तर प्रदेश के एक ऐसे विभाग के मंत्री हैं जो एक पावरफुल विभाग है, उसके पीडब्ल्यूडी विभाग के, लोक निर्माण विभाग जिसको कहा जाता है, उसके राज्य मंत्री हैं। और इससे पूर्व वो विधायक रहते हुए और मंत्री रहते हुए क्या-क्या जनता के लिए काम किए, जिससे लगता है क्या कि वापस भाजपा सत्ता में बरकरार रहेगी या स्वयं मंत्री जी?
देखिए, भाजपा की नीतियों में स्पष्ट है, भाजपा की नीतियों में और जो उनका जो स्लोगन दे रहे हैं कि सबका साथ सबका विकास, इसमें पार्टी निर्धारित करती है। जो क्षेत्रीय जो जनप्रतिनिधि होते हैं, इनके जो क्षेत्रीय मुद्दे होते हैं, इनको विधानसभा में ले जाके और यहाँ के विकास के लिए उनको वहाँ बजट पास करवाना और यहाँ लोगों की समस्याओं से जुड़ी हुई जो भी उनके जो है निदान के लिए जो भी सरकार कर सकती है, वो सारी योजनाओं को का क्रियान्वयन करवाना, ये उनका मेन दायित्व है। अभी जहाँ तक मैं देख पा रहा हूँ कि इस कोरोना कालखंड के साथ साथ विकास की जो धारा होनी चाहिए थी, वो कहीं ना कहीं जो है प्रभावित हुई है इस कोरोना कालखंड में, ये मैंने देखा है। लेकिन जैसे कि अभी मैंने देखा कि माननीय अखिलेश यादव जी की सपा की गवर्नमेंट थी और वो सौरभ जी आप भी जानते हैं और मैं भी जानता हूँ कि वो जब भी हम मीडिया में देखते थे तो वो दो ही बात बोलते थे कि हमने आगरा एक्सप्रेस वे बनाया और हमने जो है लखनऊ में मेट्रो चलाई। मात्र दो चीज़ें हाईलाइट होती थी। मैं दावे के साथ जनपद चित्रकूट में कह सकता हूँ कि हमारे यहाँ पे दो एक्सप्रेसवे हैं, एक बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे और ये राम वनगमन जो प्रपोज्ड है ऑलरेडी, और हमारे यहाँ इतना बड़ा डिफेंस कॉरिडोर और चित्रकूट पर्यटन के पर्यटन में भी बहुत सारे विकास के कार्य हुए हैं, हो रहे हैं।
राम वनगमन पर।
और आप भी जानते हैं कि यहाँ देखिए पहले जो है मात्र एक हवाई पट्टी थी, अब वो एयरपोर्ट में एक्सपेंड हो चुका है, उसका बहुत सारा काम हो चुका है। जो यहाँ सिंगल लाइन थी बांदा से जो हमारे इलाहाबाद प्रयागराज जो कनेक्ट करती है, ये भी अब डबल लाइन से हो रही है।
मतलब आपका कहने का मतलब ये है कि कहीं ना कहीं मंत्री जी ने काम अच्छा किया है।
मंत्री जी ने विकास का काम बिल्कुल किया है, लोगों के झगड़े और विवाद में ने वो कभी नहीं काम किए, क्योंकि ये पारिवारिक लोगों के मैटर होते हैं और उनमें नहीं पड़े, उन्होंने सिर्फ विकास की बात की है, ये बात तो सत्य है, इसको कोई झुटला नहीं सकता है।
अच्छा अच्छा। जी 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 जी। तो अब चलते हैं, हम थोड़ा सा बात करते हैं मऊ मानिकपुर विधानसभा के बारे में, जो लगातार चर्चा के केंद्र में रही है। मऊ मानिकपुर विधानसभा इसलिए चर्चा के केंद्र में रही है कि इससे पहले जब चुनाव हुआ था उस वक्त आर के पटेल विधायक हुए थे और उसके बाद आर के पटेल जी को कहीं ना कहीं सांसद का टिकट दे दिया गया अचानक से, और वो लड़े और जीते भी। तो इसके उपरांत हुआ क्या कि उपचुनाव हुआ। उपचुनाव के दौरान जो बहुत पहले भाजपा से सक्रिय थे आनंद शुक्ला कि उनको टिकट मिल जाए विधायक का, लेकिन उस वक्त उनको नहीं मिल पाया था टिकट। जब उपचुनाव में उनको मौका मिला और उपचुनाव में पार्टी ने उन्हें अपना प्रत्याशी बनाया, उसके बाद वो चुनाव जीते भी, और चुनाव जीतने के ठीक बाद ही कोरोना कहीं ना कहीं आ गया था। कोरोना आ गया था और उस संकट के दौर में मैंने भी व्यक्तिगत चूँकि जो चीज़ देखी है, सुनी है, उसको बोलना ज़रूरी भी हो जाता है। मैंने भी देखा था कि व्यक्तिगत आनंद शुक्ला जनता के बीच पहुंचते रहे और उन्होंने अपने हाथों से राशन बांटने का काम भी किया।
बिल्कुल।
और हुआ क्या कि वो कहते भी रहे लगातार कि एक जनप्रतिनिधि के तौर पर मैं जनता के बीच में हूँ।
ये देखा भी है, सबने देखा।
हाँ, ये ये दिखने वाली चीज़ है, स्पष्ट दिख रही थी।
स्पष्ट सब लोग देख रहे थे। मैं क्या, मैं चूँकि अब हम लोग तो यहाँ बैठे हैं, लेकिन जो जनता ने देखा है ये वास्तव में, चूँकि मैं एक दिन जो है मऊ मानिकपुर क्षेत्र में गया था, वहाँ मैंने लोगों की जबान से सुना है कि जनप्रतिनिधि तो हमारे ज़िले में बहुत सारे चुने गए, बहुत सारे आए, बहुत सारे चले गए, लेकिन जो आनंद शुक्ला ने वाकई में इस कोरोना महामारी दौर से पहले और कोरोना महामारी में और उसके बाद भी जो जनता से उनका जुड़ाव है, लोगों की छोटी-छोटी समस्याओं से जुड़े रहना और उनके निदान के लिए निरंतर प्रयास करते रहना, ये बहुत बड़ी बात है। यही तो राजनीति में परिवर्तन है एक नया।
लेकिन विरोध भी तो उतना देखने के लिए मिला।
हाँ,
विरोध जबरदस्त हुआ।
विरोध तो हो रहा है।
क्यों हो रहा है, ये क्या कारण हो सकता है?
देखिए, अब उसमें कहानी क्या होती है ना कि अब जहाँ तक हम लोगों को ऐसा लगता है कि उनकी होंगी कुछ वेदनाएं अपनी, उनका कुछ मैटर होगा, वो चूँकि कुछ व्यक्तिगत होते रहते हैं बहुत सारे में, उनमें हम लोगों को नहीं जाना चाहिए। लेकिन हाँ ये है कि जनता के मुद्दों में जहाँ तक हमने देखा है, वहाँ पे आनंद शुक्ला पूरे कोरोना कालखंड में जनता के लिए काम करते रहे। ये मैं क्या, उनके पूरी क्षेत्र की जनता भी इस बात को स्वीकार।
बिल्कुल, वो स्पष्ट दिखा भी और दो से ढाई साल ढाई साल का ही कुल उनका कार्यकाल रहा है। तो ढाई साल के अंदर एक युवा विधायक के रूप में उन्होंने काम कहीं ना कहीं जो किया है, वो स्पष्ट जो चूँकि जो प्रशंसनीय है, उसकी प्रशंसा हम कर भी सकते हैं। और जो दो प्रत्याशी आए हैं, चूँकि अभी दो ही प्रत्याशी मैदान में हैं एक दल से, बहुजन समाज पार्टी से, अब जैसे बलवीर पाल को बनाया गया मऊ मानिकपुर विधानसभा से, तो क्या लगता है कि कितना कुछ वो कर पाएंगे? क्या छोटी जातियों को ऐसे ही बरगला करके, जैसे आज पुष्पेंद्र सिंह आ गए और जब कोरोना काल था तो बलबीर पाल भी उतना नहीं दिखे और शायद पुष्पेंद्र सिंह भी नहीं दिखे, तो देखने वाली बात है कि क्या जातियों पर लोग बट करके वोट करेंगे ऐसे ही?
देखिए, आज राजनीति का परिवेश बहुत बदल चुका है। लोग जातिवाद से ऊपर उठ के देख रहे हैं। वो जाति समीकरण के आधार पे कुछ भी हो, लेकिन मैं ये जानता हूँ कि जो सबका साथ और सबका विकास में किसी तरह का ईर्ष्या, द्वेष, दुर्भावना ना हो, इस चीज़ को जनता देख रही है और इसी आधार पे जनता अपना प्रत्या जनप्रतिनिधि चुनेगी। जनता बहुत होशियार है।
अच्छा, अब हम दो दलों के बारे में बात कर लेते हैं। एक जो सीधी टक्कर की बात की जा रही है, चाहे जितनी मीडिया रिपोर्ट्स हों या कोई भी आम आदमी हो, चर्चा अगर हो रही है तो कहीं ना कहीं सपा और भाजपा की चर्चा हो रही है कि या तो भाजपा सत्ता में बरकरार रहेगी या फिर सपा सत्ता में आ सकती है। चर्चा इसी बात की है। तो आपको क्या लगता है अपनी इन दोनों विधानसभाओं में भाजपा को सपा कितना टक्कर दे पाएगी?
मैंने अभी जो पहले कहा कि आपसे कोरोना महामारी के दौरान जो भी हुआ, उसमें मैं पर्टिकुलर बसपा की ही नहीं बात कर रहा, सपा की भी बात कर रहा हूँ कि सपा के भी क्या प्रत्याशी या इनके जनप्रतिनिधि या इनके कार्यकर्ता क्या कहीं फील्ड में दिखे हैं?
नहीं, उनके कुछ लोग बाद में साइकिल से निकले भी थे।
वो जनता डिसाइड करेगी ना, वो जनता डिसाइड करेगी। जो दिखा होगा, जिसने काम किया होगा, वो वोट प्राप्त करेगा।
तो आपको क्या लगता है कि समाजवादी पार्टी प्रभावित कर पाएगी इन चुनावों को, या इन दोनों सीट में से कोई एक सीट एक दल के रूप में जीतने में कामयाब हो सकती है अगर उनका कोई अच्छा प्रत्याशी आया?
देखिए, जब 2017 का भी चुनाव हुआ, तब जब सारे दल एक साथ इकट्ठा हो गए, उस समय एक बार ये लगा था कि यार हो सकता है, लगता है कि डिफीट दे देंगे, लेकिन इतना बड़ा संगठन और इतना बड़ा गठबंधन, संगठन एक तरफ और गठबंधन एक तरफ था, तो वो गठबंधन संगठन के पीछे सामने छोटा पड़ गया।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो आज अब तो इनके पास कुछ काम भी हैं और वो काम और अपना विकास और लोगों की समस्याओं से ये जो कोरोना महामारी के समय जो इतनी बड़ी त्रासदी थी, अब मैं ये देख पा रहा हूँ कि इतनी बड़ी क्षेत्रीय जनता का टेस्ट करवा पाना ही बहुत बड़ी बात है। अभी तो कहीं भी आप जाइए हॉस्पिटल में, अगर आपको दवा भी लेनी, सबसे पहले आपका कोरोना का टेस्ट।
ये मैनेजमेंट जो गवर्नमेंट ने किया, ये गवर्नमेंट की बहुत बड़ी कहीं ना कहीं उपलब्धि है।
तो ये थे हमारे साथ सुधीर जी, जिन्होंने दोनों विधानसभाओं पर एक अच्छा विश्लेषण हमारे साथ किया है और ये बिल्कुल सच के करीब एक विश्लेषण है। भले कुछ लोग हमारी बातों से सहमत नहीं होंगे, हम मानते भी हैं, लेकिन जिस प्रकार से बहुजन समाज पार्टी ने अपने दो प्रत्याशियों को मैदान में उतारा, उनमें से दोनों प्रत्याशी में से एक शायद चित्रकूट, दोनों चित्रकूट के ही हैं, लेकिन एक पुष्पेन्द्र सिंह के चित्रकूट में विधानसभा का चुनाव लड़ने के बाद से बहुत कम नज़र आए थे। और हुआ क्या था कि अठारह हज़ार वोट भी उनको मिला था, पर कोरोना जैसी महामारी के समय भी जनता के दर्द के बीच, जनता के कष्ट के बीच वो हमको कहीं नज़र नहीं आए थे। उन्होंने कब क्या किया जनता के लिए कि जिससे वो दोबारा जनता के पास, किसी भी वर्ग की जनता के पास जा सकें या अपने जातिगत लोगों के पास भी जा सके। एक मैं बड़ा सवाल करूंगा, क्योंकि जो एक जातिगत है पुष्पेन्द्र सिंह के मामले में लेकर के, क्योंकि बहुत सारे लोगों को कहना, चलते चलते सवाल है, बहुत ही कम शब्दों पर बोलिएगा, क्या आपको लगता है कि पुष्पेन्द्र सिंह जाति ध्रुवीकरण कर पाएंगे?
ये इस बात पे तो मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि जनता जाति समीकरण पे वोट नहीं करेगी, न, नहीं कर पाएंगे।
ध्रुवीकरण कर पाएंगे अपनी जाति का? बिल्कुल, तो ये कहने की बात है और हो सकता है कि भविष्य में क्या होता है ये देखने योग्य होगा। लेकिन बड़ा सवाल है कि जब दर्द में जनता थी, जब कष्ट में जनता थी, जब जनता भूख से तिलमिला रही थी, जब जनता के सामने रोजगार का संकट खड़ा था, जब जन मजदूर वर्ग के सामने भी संकट खड़ा था, उस वक्त ये दोनों प्रत्याशियों ने क्षेत्र की जनता के लिए, मजदूर वर्ग के लिए, गरीबों के लिए क्या कुछ किया था, ये बड़ा सवाल इन दोनों प्रत्याशियों को सामना करना पड़ेगा। और बहुजन समाज पार्टी के लिए खतरे की घंटी है कि जनता अगर इस मोड़ पर रहेगी तो इनके दोनों प्रत्याशी कितना चमत्कार करके दिखा पाएंगे। और ये देखने योग्य बात है कि मऊ मानिकपुर की विधानसभा सीट हो तो आनंद शुक्ला ने कोरोना संक्रमण के दौरान बेहतरीन काम करके दिखाया था, स्वयं भाजपा के संगठन ने भी अच्छा काम किया था, समाजवादी पार्टी के लोग भी कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत निकले थे, बल्कि दोनों दलों की ही आपसी टक्कर है। अब तो ये वक्त बताएगा जब इन दोनों दलों के प्रत्याशी भी सामने आ जाएंगे कि कौन भविष्य में चुनाव लड़ता है, ये बड़ा सवाल है। और जनता भी शायद ये बता सकती है कि भविष्य में कौन सपा से आ सकता है और कौन भाजपा से रहेगा। ये आप हमें कमेंट बॉक्स में भी बता सकते हैं, आपको कोई ना कोई आपके सवाल हो सकते हैं वो हमसे कर सकते हैं। हम आगे उत्तर प्रदेश चुनाव का विश्लेषण और चित्रकूट की इन दोनों विधानसभाओं का विश्लेषण करते रहेंगे। धन्यवाद, हमारे साथ बने रहिएगा और हमें अपनी बातों से रूबरू कराते रहिएगा ताकि हम आपकी बात रख सकें। और ज़रूर युवा अपने सवाल रखें, हम आगे कोशिश करेंगे कि अच्छे से और विश्लेषण करते रहें।